जय हिंद दोस्तों, हमारे YouTube channel MP IQ में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Current Affairs के बारे में। जैसा कि आप लोगों का बहुत डिमांड था कि Current Affairs का टॉपिक चाहिए, हमको थोड़ा प्रॉब्लम होता है, तो हम आपको बता दें कि हमने आपको जो भी अपडेट है वो दिए हैं। हमने आपको क्लासेस दिया है जीएस का, मैथ का, रीजनिंग का और बहुत सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर और आगे चल के बहुत सारी इन्फॉर्मेशन और इस तरह के क्लास आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। हम आपको बता दें कि यह सब कंटेंट आपके लिए एकदम बिल्कुल फ्री रहेगा, दूसरे चैनलों की तरह नहीं कि कुछ टाइम के लिए फ्री और फिर उसमें क्या कर दिया जाए, उसको क्या कर दिया जाए, उसके लिए कुछ चार्ज तय कर दिए जाएं। आपके लिए एकदम फ्री रहेंगे। तो आ, हम आपको यही बता दें कि आ, हम क्या करने जा रहे हैं। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Current Affairs में Tokyo Olympic 2020 के बारे में। ठीक है, ये हमारा वीकली सेशन है। Current Affairs हम टू टाइप से पढ़ेंगे। वीकली में एक कोई टॉपिक में डिटेल से पढ़ेंगे और इसके अलावा पर डे जो Current Affairs है, डेली का जो Current Affairs है, आपको फ्री में प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आपको पीडीएफ का प्रॉब्लम होगा तो हमारे टेलीग्राम चैनल MP IQ में आपको पीडीएफ भी एकदम फ्री दी जाएंगी। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, आज की क्लास को देख लेते हैं, जिसमें हमने आपको बताया क्या है Tokyo 2020 Olympic, जिसमें Current Affairs 2021 वो संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। तो ये अभी आपको पता है कि हाल ही में olympic खेलों का आयोजन हुआ था, कहाँ पर हुआ था, कब संपन्न हुए थे। तो हम आपको एक चीज़ और बता दें कि Tokyo Olympic 2020 में होना था, 2020 में होना था, लेकिन कोविड जैसा पैंडमिक महामारी जो थी उसके कारण यह संपन्न नहीं हुआ, तो इसे 2021 में संपन्न किया गया जापान की राजधानी टोक्यो में। ये देखिए यहाँ पे ये ग्राउंड बना हुआ है और यहाँ पे ये जो ये जो रंग रिंग बने हुए हैं जो olympic की पहचान है, फाइव रिंग है। और इसमें क्या बना हुआ है, इसका जो ये मस्कट है, मस्कट यानी जो इसका शुभंकर है मिराई तोबा, ये बना हुआ है। ये मिराई तोबा है, इसका शुभंकर है। किसका है? Tokyo Olympic का। एग्जाम में अगर पूछा जाता है कि मस्कट कौन है, मिराई तोबा है, तो ये मिराई तोबा है, यानी सर्वशक्तिशाली है ये, इसके लिए कुछ असंभव नहीं है। अब हम लोग देखते हैं Tokyo Olympic के बारे में। तो सबसे पहले क्या देखेंगे, 2020 है, कब कहाँ पे हुआ है, टोक्यो में हुआ है। टोक्यो कहाँ पर है? जापान की राजधानी में है टोक्यो। ये यहाँ पे आयोजन हुआ है इसका। इसका जो टाइम है कब से कब हुआ है तो आपको पता होना चाहिए, 23 जुलाई से लेकर के 8 अगस्त तक 2021 में। कब हुआ है? 2021, 23 जुलाई से 23 जुलाई से 8 अगस्त 2021 में olympic Tokyo Olympic 2020 खेलों को संपन्न किया गया है। इसका मस्कट क्या रहा, शुभंकर क्या रहा है, जैसा हमने आपको बताया अभी क्या रहा है, मिराई तोबा, जिसको हमने आपने दिखाया है, ये इसका क्या है, मस्कट है। देख लीजिए, कुछ अजीब सा नहीं लगता है, ठीक है, लेकिन अजीब सा नहीं है, बहुत कुछ है। ये इसका क्या है, शुभंकर है, मस्कट है। अगर हम बात करें मोटो यानी कि आदर्श वाक्य क्या है, ओलंपिक जो Tokyo Olympic हुआ है उसका आदर्श वाक्य क्या है, यूनाइटेड बाय इमोशन। हमको क्या करना है, इमोशन से क्या करना है, यू एकता रहना है, हम में इमोशन के द्वारा जुड़े रहना है, यही क्या है, यूनाइटेड बाय इमोशन है। अगर हम बात करें कि जब Tokyo Olympic आयोजन किया जाता है तो उसमें ओपनिंग सेरेमनी होता है, क्लोजिंग सेरेमनी होता है। तो इंडिया की तरह से ओपनिंग सेरेमनी में फ्लैग बेयरर होते हैं, मतलब ध्वजवाहक होते हैं, झंडा लेके ऐसा जाते हैं। तो कौन है, मनप्रीत सिंह है और इसके साथ साथ मैरी कॉम है। जो मनप्रीत सिंह हैं वो हॉकी के कैप्टन हैं। अगर हम बात करें मैरी कॉम की तो मैरी कॉम को कौन नहीं जानता है, ठीक है, मुक्केबाजी की खिलाड़ी हैं, ये हमारा जो राज्यसभा में क्या है, सदस्य भी हैं। अगर हम बात करें क्लोजिंग सेरेमनी का, तो क्लोजिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक कौन है, तो आप लोग जानते होंगे बजरंग पुनिया जी। कौन है, बजरंग पुनिया जी हैं, जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लिया है। आगे हम लोग देखेंगे। तो आप ये जान लीजिए कि टोक्यो Tokyo Olympic का आयोजन कहाँ पे किया गया, किस डेट पर किया गया और इसका मस्कट क्या है, मिराई तोबा, इस टाइप का मिराई तोबा होगा। इसका आदर्श वाक्य क्या है, यूनाइटेड बाय इमोशन, आदर्श वाक्य है, मोटो दूसरा चीज़ है, लेकिन जो शुभंकर है, जो मस्कट है, वो दूसरा चीज़ है। मस्कट है मिराई तोबा, लेकिन दो आदर्श वाक्य है यूनाइटेड बाय इमोशन। ये क्लोजिंग सेरेमनी, ओपनिंग सेरेमनी के कौन क्या है आपको जानना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट है, हम लोग हम लोगों को पता है कि हमको इंडिया को कितने मेडल मिले हैं ओलंपिक में, सेवन मेडल मिले हैं। आगे हम लोग देखेंगे, जिसमें one medal gold medal, two medal किस में मिले हैं, सिल्वर मेडल, और थर्ड मतलब चार मेडल, चार मेडल किस में मिले हैं, ब्रॉन्ज मेडल, यानी कि कांस्य पदक में हमें प्राप्त हुए हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे जिन्हें गोल्ड मेडल मिला है, तो गोल्ड मेडल किन्हें मिला है, नीरज चोपड़ा जी को मिला है। किन्हें मिला है, नीरज चोपड़ा जी, जो इस समय के क्या हैं, हीरो हैं, एकदम छा गए हैं नीरज चोपड़ा जी, ठीक है। ये है नीरज चोपड़ा जी, इनका संबंध हरियाणा के पानीपत से है। इन्हें क्या कहा जाता है, गोल्डन बॉय कहा जाता है। क्या कहा जाता है, गोल्डन बॉय। ये गोल्डन बॉय हैं, क्या है, गोल्डन बॉय हैं, बहुत खतरनाक हैं ये गोल्डन बॉय। आज हम देखते हैं इन्हें क्या क्या मिला है, गोल्डन मेडल मिला है, यानी कि स्वर्ण पदक मिला है, गोल्ड मेडल मिला है। किस खेल में मिला है, यह कौन सा खेल खेलते हैं, तो आप देख ही रहे हैं इन्हें, ये एक बहुत बड़ा क्या लिए हुए हैं, इसको बोलते हैं भाला बोलते हैं। इस भाले को ये फेंक देंगे, जितनी दूरी तक फेंकेंगे, है ना, इन्होंने क्या किया है, सबसे ज़्यादा दूरी तक फेंक दिया है। और कितना दूरी तक फेंक दिया है, 58 मीटर। इनने कितना फेंका है पूछेगा एग्जाम में, तो आपको बताना होगा सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर इनने क्या किया है, जैवलिन थ्रो। जैवलिन किसे बोला जाता है? भाला को, थ्रो यानी फेंकना। ये कौन सा गेम खेलते हैं? जैवलिन थ्रो या भाला फेंक। फिर अगर हम बात करें इनका संबंध कहाँ से है, पानीपत हरियाणा से है। ये कहाँ के रहने वाले हैं? पानीपत हरियाणा के रहने वाले हैं। इसके बाद हम बात करें कि इनको किस में मिला है, एथलीट में, और एथलीट के किस में, ट्रैक एंड फील्ड में। एथलीट के ट्रैक एंड फील्ड में गोल्ड मेडल इन्होंने क्या किया है, प्राप्त किया है। एथलीट में गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाले फर्स्ट भारतीय हैं, फर्स्ट इंडियन हैं, पहले भारतीय हैं व्यक्तिगत रूप से। अगर हम बात करें कि व्यक्तिगत रूप से तो इसमें कौन से हैं, दूसरे, क्योंकि इसके पहले अभिनव बिंद्रा जी हैं जिन्होंने किसमें प्राप्त किया था, है ना, उन्होंने क्या किया था, गोल्ड मेडल प्राप्त किया था शूटिंग में 2008 में। लेकिन ये किसमें है, एथलीट में है। व्यक्तिगत रूप से हम देखें तो दूसरे भारतीय हैं, है ना, गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाले। गोल्ड मेडल अभी तक गोल्ड मेडल इंडिया में किसको मिला है, अगर खिलाड़ी के रूप में देखें व्यक्तिगत रूप में, बाकी तो हॉकी को मिल चुका है, लेकिन अगर खिलाड़ी के रूप में देखें तो अभिनव बिंद्रा और उसके बाद कौन है, नीरज चोपड़ा है। बस ओलंपिक में हमें दो ही गोल्ड मिले हैं खिलाड़ी के रूप में, बाकी अगर गेम के रूप में तो हॉकी है जिनमें हमें कई बार गोल्ड मेडल मिला है। और हम आपको एक चीज़ और बता दें जो कम ही लोग जानते हैं कि इनको क्या बना दिया गया है, इंडियन आर्मी में नायब सूबेदार, नायब सूबेदार का पोस्ट दिया गया है। ये पहले से क्या थे, नायब सूबेदार। एग्जाम में पूछा जाता है, अगर पूछा जाता है कि किस पोस्ट पर हैं तो आपको बताना होगा नायब सूबेदार पर ये पहले से थे। इन्हें गोल्डन बॉय क्यों बोला जाता है, है ना, गोल्डन बॉय इसलिए बोला जाता है कि ये गोल्ड से चाहिए तो इनको गोल्ड ही चाहिए, बिना गोल्ड के इनको क्या है, संतुष्टि नहीं मिलती है। देखिए कहाँ कैसे कैसे गोल्ड मेडल ले रहे हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें एशियन चैंपियनशिप हुआ था 2017 में, 2017 में हुआ था, तो इन्होंने क्या प्राप्त किया, गोल्ड मेडल। अगर हम बात करें गो कॉमनवेल्थ गेम बात करें, कॉमनवेल्थ गेम राष्ट्रमंडल खेल में बात करें तो 2018 में इन्होंने गोल्ड मेडल अचीव किया। अगर हम बात करें एशियन गेम्स 2018 में तो इन्होंने गोल्ड मेडल अचीव किया। अगर हम बात करें Tokyo Olympic 2020 में तो इन्होंने क्या किया, गोल्ड मेडल अचीव किया। और बहुत सारे कई अब मेडल इन्होंने जीते हैं जिनमें गोल्ड मेडल ही ये लिए हैं। अगर हम बात करें 2018 में इन्हें किससे सम्मानित किया गया था, अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अर्जुन अवार्ड किसे दिया जाता है, सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों को दिया जाता है। तो इन्हें कब मिलेगा, कब मिला है, 2018 में मिला है। आप सभी को पता होना चाहिए कि पूछेगा कि अर्जुन पुरस्कार कब मिला है इन्हें, तो बताना होगा 2018 में। और 2020 में Tokyo Olympic में गोल्ड मेडल। तो ये रहे दीपक चौड़ा। दीपक चोपड़ा पहले कौन है जो इस बार क्या इन्हें गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ है। दूसरे भारतीय हैं गोल्ड मेडल प्राप्त करने वाले व्यक्तिगत रूप से, लेकिन एथलीट में पहले भारतीय हैं जिन्हें गोल्ड मेडल मिला है। हम जानते होंगे मिल्खा सिंह जो बच गए थे बहुत मतलब बहुत कम टाइम में, नहीं उनको भी एथलीट में मेडल मिल ही जाता। हम बात करें पीटी उषा जी की, तो उनको भी एथलीट में बहुत कम मार्जिन से मेडल से बच गई थी वो भी। अब देखते हैं नेक्स्ट हम लोग, तो नेक्स्ट क्या है, मीराबाई चानू। तो मीराबाई चानू है, इनको क्या मिला है, इनको मिला है सिल्वर मेडल। क्या मिला है, सिल्वर मेडल, यानी कि रजत पदक। Tokyo Olympic 2020 में इन्हें क्या मिला है, सिल्वर मेडल। आइए कौन सा गेम खेलती हैं आपको ये भी पता होना चाहिए। एग्जाम में पूछा जाएगा कि मीराबाई चानू का संबंध किस खेल से है, तो आपको बताना होगा। क्या बताना होगा, देखिए ये क्या उठा रही हैं, कुछ वजन उठा रही हैं, इसीलिए बोलते हैं वेट लिफ्टिंग या भारोत्तोलन। इस किसका संबंध है इनके, किस खेल से, भारोत्तोलन या वेट लिफ्टिंग का संबंध किसका है, मीराबाई चानू से है। ठीक है, यहाँ पर क्या खेल खेलती हैं, वेट लिफ्टिंग या भारोत्तोलन। ये कहाँ की रहने वाली हैं, मणिपुर से बिलोंग करती हैं। कहाँ से बिलोंग करती हैं, मणिपुर से बिलोंग करती हैं। टो, Tokyo 2020 Olympic का भारत पहला भारतीय मेडल। अगर हम बात करें कि इस ओलंपिक में सबसे पहले मेडल कौन दिलाया है, तो इस ओलंपिक में हमें सबसे पहले मेडल मीराबाई चानू जी ने दिलाया है। ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि इनके मेडल के साथ ही इंडिया की उस समय रैंक कितनी हो गई थी, थर्ड रैंक में इंडिया आ गया था। शुरुआत ही में इनने क्या दिला दिया, मेडल दिला दिया। इस कारण से इंडिया की रैंक कितनी हो गई थी, थर्ड हो गई थी। ठीक है, इन्होंने क्या है आ, हमको पहला मेडल दिलाया है। इस बार क्या है, सिल्वर मेडल। किस किस में दिलाया है, उनचास किलोग्राम वर्ग में। उनचास किलोग्राम वर्ग है, मतलब इनका वेट वगैरह ऐसा कुछ सिस्टम बना है, उसके आधार पर क्या किया जाएगा, वेट लिफ्टिंग। वजन कितना इनने उठाया है, इनने वजन उठाया है 202 किलोग्राम। पूछा जाएगा किस वर्ग की हैं, तो ये उनचास किलोग्राम वर्ग की है, यानी 49 किलोग्राम वर्ग की हैं, खिलाड़ी हैं। अगर पूछा जाता है कि कितना वजन इन्होंने उठाया है, तो 202 किलोग्राम इनने वजन उठाया है, है ना, इसका जो है। फिर पूछता है कि अगर ये ये गोल्ड मेडल किस में किसने लिया है, तो इसमें एक चाइनीज़ खिलाड़ी हैं हाउ जियाओ। हाउ जियाओ जो चाइनीज़ खिलाड़ी हैं, उन्हें वेट लिफ्टिंग में क्या मिला है, गोल्ड मेडल मिला है। इन्हें 2018 में किससे सम्मानित किया गया है, पद्मश्री अवार्ड से। पद्मश्री पुरस्कार दिया जाता है जो भारतीयों को, भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री, तो इनको कौन सा मिला है, पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। कब मिला है, 2018 में मिला है। और इसके अलावा मेजर ध्यानचंद अवार्ड, यानी कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसका नाम क्या हो गया है, मेजर ध्यानचंद अवार्ड हो गया है। इनको क्या है, मीराबाई चानू को मिल गया है। कब मिला है, 2018।
में ही। तो इस प्रकार से हमने क्या देखा, नीरज चोपड़ा जी के बारे में जाना, मीराबाई चानू जी के बारे में जाना। ये मीराबाई चानू जी हैं, बहुत मेहनत कर रही थी, इन्होंने रियो ओलंपिक में भाग लिया था लेकिन वहाँ ये सफल नहीं हुई थी। इस कारण से इनने चार साल बहुत मेहनत किया और इस बार हमें गोल्ड तो नहीं, पूरी उम्मीद थी गोल्ड की, लेकिन हमें किससे, सिल्वर से ही संतुष्टि करना पड़ गया। ठीक है, तो ये हो गई मीराबाई चानू जी। अब हम देखते हैं आपके सामने थोड़ा सा बता दें कि जो ये कर्णम मल्लेश्वरी जी हैं, कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी जी हैं। ये फर्स्ट वुमेन ऑफ इंडिया हैं जिनको ओलंपिक में मेडल प्राप्त हुआ है। इनके पहले किसी भी भारतीय महिला को या महिलाओं को या औरतों को मेडल प्राप्त नहीं हुआ था। ये पहली हैं कर्णम मल्लेश्वरी जी हैं। और किसमें इन्हें प्राप्त हुआ था? वही वेट लिफ्टिंग में ही प्राप्त हुआ था। कौन सा मेडल प्राप्त हुआ था? तो हम आपको बता दें कौन सा मेडल, ब्रॉन्ज मेडल यानी कि कांस्य पदक प्राप्त हुआ था। कब प्राप्त हुआ था? दो हज़ार में हुआ था। और कौन सा ओलंपिक था? सिडनी ओलंपिक था। कौन सा? सिडनी ओलंपिक 2000 में इन्हें क्या मिला था? आ, क्या बोलते हैं, इन्हें क्या मिला था? सिडनी ओलंपिक 2000 में इन्हें कांस्य पदक मिला था। ये पहली महिला हैं जिन्हें क्या है, ओलंपिक का मेडल मेडल जीती हैं। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, तो नेक्स्ट देखना होगा, हमने देखा नीरज चोपड़ा जी को, मीराबाई चानू जी को, अब देखते हैं रवि कुमार दाहिया। तो अगर हम रवि कुमार दाहिया की बात करें तो रवि कुमार दाहिया को क्या मिला है? रजत पदक मिला है। किसमें मिला है? ये क्या है? रेसलर है। रेसलर यानी पहलवानी करते हैं। अगर हम बात करें इसे बोल सकते हैं कुश्ती। क्या बोल सकते हैं? कुश्ती खेलते हैं, कुश्ती खेलते हैं, रेसलर हैं। कितने किलोग्राम वर्ग में मिला है? संतावन किलोग्राम भार वर्ग में। अगर पूछा जाता है तो क्या हो जाएगा? 57। अगर हम मीराबाई चानू की करें तो वहाँ पे क्या हो जाएगा? 49 हो जाएगा। यहाँ पर इनको क्या है, ये कुश्ती खेलते हैं। कुश्ती जानते हैं ना, सब लोग जानते होंगे, भारतीय हैं तो कुश्ती ना जानेंगे तो फिर क्या जानेंगे, हैं? कुश्ती। और कुश्ती में हम देखेंगे कौन से खिलाड़ी हैं, तो ये पांचवें पहलवान हैं, पांचवें नंबर के खिलाड़ी हैं। इसके पहले सबसे पहले किसे मिला है? के जी के डी जाधव जी रहे हैं, उसके बाद सुनील कुमार जी रहे हैं, उसके बाद योगेश्वर दत्त रहे हैं। पिछले साल रियो ओलंपिक में साक्षी मलिक ने ही हमें कुश्ती में क्या दिलाया था? मेडल दिलाया था। ये किससे हार गए हैं? ये एक जबूर योगोयेव जी हैं, कहाँ से हैं? रूसी पहलवान हैं, उनसे रवि कुमार दाहिया जी हार गए हैं। अगर हम बात करें नेक्स्ट तो, तो नेक्स्ट क्या होगा? ये ये इमेज देख लीजिए, देखिए ये यहाँ पे ये रवि कुमार दाहिया जी हैं, ये बहुत वायरल हुआ था। ये कजाकिस्तान का एक खिलाड़ी हैं, है ना। इनने क्या कर दिया, यहाँ पे इनको काट दिया। और जब भारतीयों को कोई गुस्सा दिला देता है ना, तो फिर भारतीय क्या करते हैं, एकदम जीते ही जाते हैं सीधे हैं। ये यहाँ पे पूरा <laughs> दिखा दिया गया है, ठीक है।
फिर इसके बाद देखते हैं हम लोग नेक्स्ट देखते हैं तो पीवी सिंधु है, इनको इंडिया में कौन नहीं जानता है, ये बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं। इस बार इन्होंने किससे हमें संतुष्ट करा दिया है, केवल ब्रॉन्ज मेडल ही दिलाया है। चलिए ठीक है, 2016 में इनने क्या दिलाया था, सिल्वर मेडल दिलाया था। तो ये पहली महिला हो गई हैं जिन्होंने हमें दो मेडल दिलाए हैं। अभी तक ऐसी कोई महिला नहीं है कि जिन्होंने हमें क्या किए हों, दो मेडल मेडल दिलाए हों। तो कौन है? पीवी सिंधु जी हैं जो हमें क्या दिलाए हैं, दो मेडल दिलाए हैं। एक 2016 रियो Olympic में सिल्वर मेडल, अगर हम बात करें 2020 के Tokyo Olympic में तो कांस्य पदक इनने ब्रॉन्ज मेडल हमें दिलाया है। पीवी सिंधु हैं, इन पहली महिला है जिन्होंने डबल Olympic पदक दिलाया है हमें। अगर हम बात करें इन्हें 2013 में अर्जुन अवार्ड, 2015 में पद्मश्री, 2018 में मेजर ध्यानचंद अवार्ड और 2020 में पद्म भूषण अवार्ड मिला है। एग्जाम में पूछा जाएगा कि निम्न में से पीवी सिंधु को कौन सा अवार्ड नहीं मिला है, और इनका नाम लिख दिया जाएगा और कुछ दूसरा लिख दिया जाएगा, तो आपको याद होना चाहिए कि 2013 में अर्जुन अवार्ड। अगर हम बात करें 2015 में पद्मश्री अवार्ड, अगर हम बात करें 2018 में मेजर ध्यानचंद अवार्ड, अगर हम बात करें 2020 में पद्म भूषण अवार्ड। ठीक है, एकदम झड़ी लगी हुई है यहाँ पुरस्कारों की। सबसे पहले अर्जुन अवार्ड 2013 में, पद्मश्री 2015 में, 2018 में मेजर ध्यानचंद, 2020 में पद्म भूषण अवार्ड मिल चुका है। फिर अगर हम बात करें, ये आपके सामने हैं बजरंग पुनिया जी हैं, ये फ्री स्टाइल रेसलर हैं, ये भी कुश्ती खेलते हैं फ्री स्टाइल में पैंसठ किलोग्राम वर्ग में। किस में? पैंसठ किलोग्राम वर्ग में। इनने हमें क्या दिलाया है? कांस्य पदक दिलाया है। क्या दिलाया है? कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल हमें इनने दिलाया है। तीन बार के विश्व चैंपियन रहे हाजी अलीफ से इनकी हार हो गई है। किससे? हाजी अलीफ तीन बार के वर्ल्ड चैंपियन रहे हैं, उनसे ये हार गए हैं। कॉमनवेल्थ गेम 2018 में इन्होंने गोल्ड मेडल दिलाया था और यहाँ भी इनको बहुत सारे मेडल प्राप्त हुए हैं। अगर हम बात करें अर्जुन अवार्ड 2015 में इन्हें मिला है, पद्मश्री अवार्ड मिला है 2019 में, अब मेजर ध्यानचंद अवार्ड भी कब मिला है? 2019 में इन्हें मिल चुका है। मेजर ध्यानचंद अवार्ड 2019 में, पद्मश्री अवार्ड 2019 में, अगर अर्जुन पुरस्कार की बात करें तो 2015 में, और इसके साथ साथ इस बार ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने दिलाया है। कॉमनवेल्थ गेम 2018 में संपन्न हुए थे जिनमें इन्होंने हमें गोल्ड मेडल दिलाया है। अब देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको देखना होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये आपको दिख रहे होंगे जिसमें हमारे भारतीय हॉकी टीम, कोच, पूरा क्या है, सब लोग हैं इसमें उपस्थित हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि उन्नीस चालीस साल इकतालीस साल बाद, forty one year after, forty वन ईयर आफ्टर क्या हुआ है, इकतालीस साल बाद भारतीय को कांस्य पदक प्राप्त हुआ है, ब्रॉन्ज मेडल हुआ प्राप्त हुआ है। किसमें? हॉकी ओलंपिक में। ठीक है, इसके पहले अगर हम बात करें तो रूस के मास्को में उन्नीस सौ अस्सी में जब ओलंपिक का आयोजन हुआ था तो उस समय हमें गोल्ड मेडल मिला था। और हम ये भी आपको जानकारी देना चाहते हैं जनाब कि जब नाइनटीन ट्वेंटी एट से ही हमको क्या मिल रहे थे, गोल्ड मेडल मिल रहे थे। और किस में मिल रहे थे? केवल और केवल मात्र हॉकी में मिल रहे थे। अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस फिर तो हुए नहीं। और फिर इस तरह इंडिया को लगभग गोल्ड ज़्यादा सबसे ज़्यादा किस में मिले हैं? हॉकी। हॉकी जो गेम है उसमें मिले हैं। हमारा राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी है। यहाँ से क्वेश्चन जरूर आएगा, है ना। तो बता दें कि इकतालीस साल बाद क्या मिला है भारत को? कांस्य पदक मिला है। किसे भारत ने हराया था? किसे हराया था? जर्मनी को हराया था कांस्य पदक के मैच के लिए। लेकिन भारत किससे हारा था? बेल्जियम से हारा था। ठीक है, नहीं तो भारत क्या कर सकता, हमें हॉकी टीम जो है हमारी तो हमें गोल्ड मेडल दिला देती। बेल्जियम ने हरा दिया था। और कांस्य पदक के लिए भारत ने जर्मनी से मुकाबला किया था और जर्मनी को क्या कर दिया था? हरा दिया था। तो ये हो गया, आपको समझ में आना चाहिए। अगर हम बात करें तो कौन सा गोल्ड मेडल फिर किसने जीता है? बेल्जियम ने गोल्ड मेडल जीत लिया है दो हज़ार बीस का। क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि दो हज़ार बीस में हॉकी में गोल्ड मेडल कौन जीता है? तो बेल्जियम जीता है। कैप्टन कौन थे? मनप्रीत सिंह थे। और कोच कौन थे? ग्राहम रीड जी थे। कोच के बारे में जान लीजिए, मनप्रीत सिंह थे। और हम आपको एक चीज़ ये भी बताएंगे महिला हॉकी के बारे में। ये महिला हॉकी हमारी टीम है, है ना, बहुत कम साधनों के होने के बावजूद बहुत अच्छा काम किया इनने। ठीक है, अगर हम बात करें महिला हॉकी चौथे स्थान पर रही है और ये किससे हारी है? ब्रिटेन से हारी है, नहीं तो हमें कांस्य पदक मिल जाता। अगर हम बात करें लवलीना बोरगोहेन की, तो इन्होंने हमें क्या दिलाया है? ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है। किसमें दिलाया है? मुक्केबाजी में। ये आसाम से बिलोंग करती हैं। इनके गाँव में सड़क नहीं है, इनके गाँव में घर जाना होता था तो हमें किससे जाना पड़ता है? मिट्टी वाली रास्तों से जाना पड़ता है। जब से ये पदक जीत गई हैं तो यहाँ फिर आई बढ़िया घर और बने, रोड वोड बढ़िया बन गई व्यवस्थित, है ना। अब तो बहुत कुछ होगा। ठीक है, ये आसाम से इनका संबंध है, ब्रॉन्ज मेडल दिया है। बॉक्सिंग में जो बॉक्सिंग के खिलाड़ी कौन है? मुक्केबाजी जिसे बोलते हैं, मैरी कॉम है। और मैरी कॉम के साथ कौन है? विजेंदर सिंह। दो लोग हैं, विजेंदर सिंह और मैरी कॉम। मैरी कॉम को सब लोग जानते हैं। इस बार हमको मेडल देने से थोड़ा चूक गई हैं, उसमें बहुत सारा विवाद भी हुआ था थोड़ा, वो अपने काम का चीज़ नहीं है। दो हज़ार बीस में इन्हें क्या दिया गया है? अर्जुन अवार्ड भी दिया गया है। किसे? लवलीना बोरगोहेन जी को। अगर हम बात करें, ये हमारे सामने एक और खिलाड़ी हैं जिन्होंने कौन सी रैंक प्राप्त किया है? फोर्थ रैंक प्राप्त किया है, फोर्थ यानी चौथी। जिस तरह से भारतीय महिला हॉकी, ये हैं अदिति अशोका जी हैं। इन्होंने कौन से गेम में? गोल्फ में। इंडिया में जहाँ कोई गोल्फ जानता नहीं है, अब वहाँ फोर्थ रैंक दे दे, बहुत बड़ी बात है। इनका नाम क्या है? अदिति अशोक नाम है। ये दो हज़ार के Tokyo Olympic में इन्होंने क्या स्थान प्राप्त किया है, फोर्थ रैंक प्राप्त किया है। ठीक है, अब लगता है जो नेक्स्ट ओलंपिक होंगे तो उसमें हमें ये ज़रूर मेडल देंगी। ठीक है, अगर हम बात करें कि नेक्स्ट इसमें क्या है तो आपको बता रहे हैं कि सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किसने जीता है, तो सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किसने जीता है, यहाँ पे पांच गोल्ड मेडल जीते हैं। कौन जीते हैं? कैलेब ड्रेसल। ये एक अमेरिकन स्विमर हैं, ये तैराकी करते हैं। इन्होंने कितना गोल्ड मेडल जीता है? पाँच गोल्ड मेडल जीते हैं। अगर हम बता दें कि आपको 2024 में जो olympic होने वाले हैं तो कहाँ पर होने वाले हैं, वो पेरिस, फ्रांस की राजधानी पेरिस में क्या होने वाले हैं, olympic होने वाले हैं। ठीक है, और इन ये हैं विवेक सागर हैं। विवेक सागर, इनका संबंध कहाँ से है? मध्य प्रदेश स्पेशल है, यहाँ पे मध्य प्रदेश से है। और इन्होंने क्या किया है, भारतीय हॉकी टीम में हिस्सा थे, जिसने कौन सा पदक पाया है, ब्रॉन्ज मेडल पाया है, है ना। इनको डीएसपी बना दिया गया है मध्य प्रदेश में, क्योंकि ज़रूरी भी है, बहुत सारा पैसा भी दिया गया है मध्य प्रदेश से संबंधित, इसलिए हमने बताया। अगर हम आपको दिखाएं पदक तालिका, जो मेडल टेबल है, उसमें फर्स्ट नंबर कौन रहा है, तो आपको पता होना चाहिए अमेरिका। कितने मेडल पाया है? नाइन थर्टी नाइन, उनतालीस। अगर हम बात करें चाइना की तो ये कितना गोल्ड मेडल पाया है? 38। अगर हम बात करें जापान की 27 गोल्ड मेडल। टोटल अमेरिका कितने मेडल पाया है? 113। अगर हम बात करें चाइना तो 88। अगर हम बात करें जापान तो 68। अगर हम बात करें फोर्थ नंबर कौन है? ग्रेट ब्रिटेन है, इंग्लैंड है। अगर हम बात करें कि भारत का रैंक कौन सा है तो आपको ये पता होना चाहिए, first second third, first number America, second number China और थर्ड नंबर जापान। अगर हम बात करें इंडिया तो इंडिया का कितना है, फोर्टी एथ रैंक है। और जो हमारा पैरा ओलंपिक में है वो कितना है, इसका आधा हो जाता है, ट्वेंटी फोर्थ रैंक हमको पैरा ओलंपिक में भी मिलती है। तो ये हो गया रैंक। अब आइए हम लोग क्या कर लेते हैं, कुछ क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, फिर इसके बाद इस सेशन को एंड करते हैं। तो आपको बताना होगा Olympic 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया था, तो बताइए, बहुत सब लोग जानते हैं, इसका राइट आंसर क्या होगा, टोक्यो होगा। फिर क्या है, ओलंपिक मोटो आदर्श वाक्य क्या था, यूनाइटेड बाय इमोशन जो था वो मोटो था। अगर हम बात करें Tokyo Olympic का शुभंकर क्या था, मस्कट क्या था, तो आप लोगों को हमने बताया है क्या है, मिराई तोबा क्या है, इसका शुभंकर या आ, मस्कट बोल सकते हैं। इंडिया को कितने मेडल प्राप्त हुए हैं, तो हम आपको बता दूं कितने मेडल प्राप्त हुए हैं, seven, one two four. One क्या है, गोल्ड है, और फिर उसके बाद क्या है, ये सिल्वर है, ये क्या है, ब्रॉन्ज है। ये देखिए एक है, इसका दुगना ये दो है, दो का दुगना क्या हो गया, चार हो गया है। सब डबल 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 हैं, टोटल कितने हैं, सेवन मेडल इंडिया को प्राप्त हुए हैं। और ये भी जान लीजिए कि यह ओलंपिक का सबसे अच्छा प्रदर्शन है। इसके पहले हमें लंदन ओलंपिक में सिक्स मेडल मिले थे 2012 में।
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला गोल्ड मेडल किस खिलाड़ी ने प्राप्त किया? तो जो Tokyo Olympic में आयोजन किया गया 2020 में, तो पहला मेडल किसे प्राप्त हुआ है? मीराबाई चानू को। अगर एग्जाम में हमने आपको बताया था कि एग्जाम में पूछता है तो आपको ये बताना होगा। फिर इसके बाद देखते हैं Tokyo Olympic में एथलीट में पहला गोल्ड मेडल किस खिलाड़ी ने प्राप्त किया है? एथलीट में आपको बताना होगा किसमें, सॉरी यहाँ पे एथलीट ने बताना है, तो एथलीट का आंसर क्या हो जाएगा? नीरज चोपड़ा हो जाएगा। इसके बाद फिर क्या है, Tokyo Olympic में कितने स्वर्ण, रजत और कांस्य पदक इंडिया को प्राप्त हुए हैं? तो हमने आपको बताया है one two four, one gold, two रजत और फोर ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुए हैं। भारत की ओर से Tokyo Olympic में पहला पदक किसने प्राप्त किया है? भारत की ओर से ओलंपिक में पहला पदक किसने प्राप्त किया है? मीराबाई चानू। अगर हम बात करें एथलीट्स में, तो एथलीट में नीरज चोपड़ा जी हैं। फिर आपको बताना होगा 2020 Tokyo Olympic में भारत की रैंक क्या है, हमने आपको बताई है 48। Tokyo Olympic 2020 में भारत की ओर से ओपनिंग सेरेमनी में ध्वजवाहक के रूप में कौन शामिल थे? तो कौन शामिल थे? मनप्रीत सिंह और यहाँ पे क्या है, मैरी कॉम है। कौन है? मैरी कॉम है। ये दोनों क्या हैं, शामिल थे, है ना, जो ध्वजवाहक था ओपनिंग सेरेमनी में। अगर हम बात करें भारतीय पुरुष हॉकी कौन सा प्राप्त, कौन सा मेडल प्राप्त हुआ है, तो इसका राइट आंसर आप क्या होना चाहिए, ब्रॉन्ज मेडल प्राप्त हुआ है। ये भी पूछेगा कौन सा पदक मिला है, कांस्य पदक या ब्रॉन्ज मेडल। नीरज चोपड़ा का संबंध किस खेल से है, तो आपको बताना चाहिए किस खेल से है, जो जैवलिन थ्रो भाला फेंक से है। अगर हम देखते हैं मीराबाई चानू का संबंध किस खेल से है, तो ये आपको बताना होगा वेट लिफ्टिंग भारोत्तोलन, जो हमने आपको बताया है। लवलीना बोरगोहेन खेल का किस संबंध से है, तो हमने आपको बताया है किससे है, बॉक्सिंग से है, मुक्केबाजी से है। अभिनव बिंद्रा के बाद किस व्यक्तिगत खिलाड़ी ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक प्राप्त किया है? अभिनव बिंद्रा के बाद कौन है? नीरज चोपड़ा जी हैं। अगर हम बात करें मीराबाई चानू जी किस श्रेणी में रजत पदक जीता है, तो 49 वर्ग किलोग्राम में हमने आपको बताया है। ओलंपिक पदक पर अंकित पांच छल्लों का संबंध किससे है? पांच महाद्वीप से, पांच महासागर से, पांच खेल से, पांच साम्राज्यों से। तो आपको पता होना चाहिए पांच महाद्वीप से। एक ऐसा कॉन्टिनेंट कौन सा है, महाद्वीप कौन सा है जहां ओलंपिक खेलों का आयोजन नहीं हुआ है, वह है अफ्रीका महाद्वीप, जहां पे अभी तक कोई भी ओलंपिक का आयोजन नहीं हुआ है। इसके बाद आपको बताना था ओलंपिक खेलों में पहली बार महिलाओं को कब शामिल किया गया है, तो पेरिस ओलंपिक 1900। पेरिस में फिर नेक्स्ट ओलंपिक होने जा रहा है, तो यह क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो, हो जाएगा। पेरिस ओलंपिक 1900 में क्या है, महिलाओं को शामिल किया गया है। ओलंपिक में भारत ने हॉकी में कब गोल्ड मेडल पहली बार जीता था, तो हमने आपको बताया है 1928 में ओलंपिक में भारतीयों ने गोल्ड मेडल, भारतीय हॉकी ने गोल्ड मेडल पहली बार जीता था। Tokyo Olympic 2020 में पदक तालिका में स्थानों का क्रम कौन सा सही है, कौन किसको रैंक कौन सा मिला है? तो हमने आपको बताया है अमेरिका, चीन, जापान, चीन, अमेरिका, जापान, अमेरिका, जापान, चीन, अमेरिका, चीन, इटली। तो इसका राइट आंसर क्या है? अमेरिका है, फिर चीन है, फिर जापान है, फिर ब्रिटेन है। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। भवानी सिंह देवी का संबंध किससे है? ये किससे है? तलवारबाजी या फेंसिंग से है। किससे है? तलवारबाजी या फेंसिंग। भवानी सिंह देवी, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, बहुत बढ़िया योगदान था। हालांकि मेडल तो प्राप्त नहीं हुआ, लेकिन बहुत अच्छा काम किया इनने। अदिति अशोका संबंध का संबंध किस खेल से है? तो अदिति अशोका का संबंध हमने बताया है गोल्फ से है। इसके बाद क्या है, 2024 में ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो हमने आपको बताया है कहाँ पर, पेरिस में किया जाएगा। भारतीय पुरुष हॉकी ने कितने वर्षों बाद ओलंपिक पदक प्राप्त किया है? 41 ईयर बाद। अगर हम बात करें कौन सा युग्म सही नहीं है, पीवी सिंधु कांस्य पदक, बजरंग पुनिया कांस्य पदक, अमित पंघाल कांस्य पदक, रवि कुमार दाहिया रजत पदक। तो इसमें सब सही है, बचा कौन? ये ये क्या है? गड़बड़ है, ये गलत है। अमित पंघाल को कोई पदक मिला ही नहीं है। ठीक है, एक चीज़ और आप जान लीजिए कि इस बार ओलंपिक में चार नए खेलों को शामिल किया गया है, जिनमें से कौन-कौन से हैं। एक है सर्फिंग है, जो पानी में क्या करते हैं, सर्फ करते हैं, ठीक है, स्केट लेकर। और दूसरा क्या है, स्केट बोर्ड है, स्केट बोर्ड में चलना होता है, दौड़ना होता है। तीस कराटा तो जानते हैं, और स्पोर्ट क्लाइंबिंग को जानते ही हैं कि चढ़ाई करना, चढ़ना। ये चार गेम शामिल हुए हैं। कौन-कौन से? सर्फिंग, स्केट बोर्ड, कराटे और स्पोर्ट क्लाइंबिंग। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देखा है, ओलंपिक के बारे में जाना, उसके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो आप सब लोग ज़रूर इसे देखेंगे, पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे। इसी तरह की जानकारी और अपडेट के लिए प्लीज़ हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। Okay, thank you.